Bilkis Bano का केस बेहद दर्दनाक है। वो प्रेग्नेंट थी जब उनके साथ गैंगरेप किया गया और उनके परिवार के कई सदस्यों को जान से मार दिया गया। इसमें उनकी तीन साल की छोटी बच्ची भी शामिल थी और उनकी मुश्किलें इस हादसे के बाद खत्म नहीं हुई। इंसाफ के लिए लड़ाई लड़ते समय उन्हें कई प्रॉब्लम्स का सामना करना पड़ा। गवर्नमेंट एम्प्लॉयज उनके साथ कोऑपरेट नहीं कर रहे थे। गुजरात के कोर्ट्स में उनके मामले की सुनवाई ठीक से नहीं हो रही थी। Supreme Court को बीच में आना पड़ा और उनके मैटर्स को महाराष्ट्र के कोर्ट्स में शिफ्ट किया गया ताकि उन्हें इंसाफ मिल पाए। आखिरकार मुंबई के एक कोर्ट ने इन 11 हत्यारों और रेपिस्ट को उम्र कैद की सजा सुनाई, लेकिन 15 अगस्त 2022 को ये सब बदल गया। गुजरात में एक रिमिशन पॉलिसी है जिसके तहत अगर आप उम्र कैद की सजा काट रहे हैं और 14 साल से ज्यादा हो जाते हैं तो आपका व्यवहार, उम्र और किस तरीके का जुर्म आपने किया था, इसे देखते हुए आपको जल्दी छूट दी जा सकती है। गुजरात सरकार की एक कमेटी बनी जिसने यही फैसला लिया कि इन 11 लोगों को हमें जल्दी छूट दे देनी चाहिए। इनका मालाओं और मिठाइयों से स्वागत भी किया गया। ये सब देखकर देश और दुनिया के कई लोग चौंक गए। काफी लोगों ने सोशल मीडिया पर अपना गुस्सा व्यक्त किया तो काफियों ने चिट्ठियां लिखकर अपना दर्द Supreme Court को बताया। इस समय Supreme Court में इस मामले को लेकर PIL दर्ज है टीएमसी की महुआ मोइत्रा द्वारा, कम्युनिस्ट पार्टी की सुभाषिनी अली द्वारा और अन्य व्यक्तियों द्वारा। अब देखना सिर्फ ये है कि बिलकिस बानो से छीना गया इंसाफ उन्हें वापस दिया जाएगा या फिर ये ग्यारह हत्यारे और रेपिस्ट आपके, मेरे और बिलकिस बानो के बीच आज़ादी का लुत्फ उठाएंगे।